आज की सबसे बड़ी खबर के साथ शुरुआत करेंगे कॉंग्रिस पार्टी छोडने की अटकलों के बीच मंध्य प्रदेश के पूर्व मुख्य मंत्री कमलाथ दिल्ली में मौजूद है कमलाथ के दिल्ली पहुँचते ही बीजेपी में शामिल होने की उनकी अटकले और तेज हो गई है बताया जा रहा है कि कमलाथ अपने सभी कारक्रमों को रद करके दिल्ली पहुँचे है हाला कि कमलाथ ने अब तक कॉंग्रिस पार्टी से स्तीफा नहीं दिया है बावजुद इसके माना ये जा रहा है कि कमलाथ और उनके बेटे नकुलनाथ बहुत जल्द बीजेपी में शामिल हो सकते हैं और चुकि वो दिल्ली में मौजूद है इसलिए ये अटकले और भी ज्यादा तेज होती हुई दिख रही है हला कि कमलनाथ ने अभी तक अपने पत्ते नहीं खोले हैं बीजेपी में शामिल होने के न्यूज जेट इन इडिया के सवाल पर कमलनाथ ने कहा है कि समय आने पर जानकारी दे दूँगा दरसल अटकले ये लगाई जा रही है कि कमलनाथ अपने बेटे नकुलनाथ के साथ कॉंग्रिस छोड़कर भारती जनता पार्टी में शामिल हो सकते हैं ये आप लोग कह रहे हैं आप लोग एक्साइट हो रहे हैं मैंने का मैं तो एक्साइट नहीं हूँ इस तरब या उस तरब पर बात यह है अगर ऐसी कोई बात होगी मैं आप सबको सबसे पहले ख़बर करें ये आप लोग कह रहे हैं आप लोग एक्साइट हो रहे हैं मैंने का मैं तो एक्साइट नहीं हूँ इस तरह भी आउस तरह पर बात यह है अगर ऐसी कोई बात होगी मैं आप सब को सबसे पहले खबर करें अपने पत्ते नहीं खोले हैं लेकिन खबर है कि उनके साथ नकुल नाथ और कई कांगरेस नेता भी बीजेपी में शामिल हो सकते हैं हाला कि कॉंग्रेस इसे कोरी अफवा बता रही है, दूसरी तरफ वीडी शर्मा का कहना है कि बीजेपी नेत्रतु पर विश्वास रखने वाले हर शक्स का स्वागत है वो चिनवाडा में है और जिस व्यक्ती ने अपने राजनेतिक जीवन की शुरुवाद नहरू गांधी परिवार के साथ उनके पीछे साथ में खड़े होकर उस समय लड़ी थी जब पूरी जनता पार्टी और केंद की सरकार इंद्रा जी को जेल भेज रही थी उस आदमी तो आप कभी उम्मीद भी कर सकते हो कि ऐसा आदमी कभी कॉंग्रेस वासी सोनिया गांधी जी के परिवार को छोड़के जाएगा, इंद्रा जी के परिवार को छोड़के जाएगा, आपको उम्मीद भी नहीं करना चाहिए। और अब कांग्रेस भले ही कांग्रेस को लेकर चल रही, खबरों को अफ़ाँ बता रही हो, लेकिन इसी से जुड़ी हुई दूसरी सबसे बड़ी खबर ये है, कि कांग्रेस के बेटे नकुल नाथ और MP कांग्रेस के एक और सीनियर नेता सज्जन वर्मा ने अपने एक्स प् ये किसी भी हद तक जा सकता हूँ. त्यूरी उस राज्नितिक डल की थे, इसलिए आज में सुतंत हैं फिर कदम उठाने के. हालांकि कांग्रेस पार्टी लगातार ये दावा कर रही है कि कामलनाथ कांग्रेस के सीनियर नेता हैं और वो ऐसा नहीं कर सकते. दूसरी तरफ बीजेपी का ये कहना है कि कॉंग्रेस में सीनियर नेताओं को अपमानित महसूस कराये जाता है बार-बार उनको अपमानित किया जाता है और पहले भी कॉंग्रेस पार्टी के कई नेता पार्टी छोड़ चुकें सपने में भी ये विचार आ सकता है कि अभी दो महीने पहले जिनके नेत्रोत में हमने चुनाव लड़ाए कि कांग्रेस का कारी करता अपनी जान अड़ा कर उनको मुख्यमंत्री बनाने के लिए अपना सब कुछ निचावर करता रहा क्या उनको छोडने की बाद कमल ना जी कर सकते हैं कभी सपने में भी आप सोच सकते हैं कि जब सिंद्या जी जा रहे थे करकार गिरा कर दो जा सकते हैं मैं फिर से जैसा कि अपवाएं हैं राजसभा का चुनाव में अशोक सिंग जी का नाम कांग्रेस पार्टी में आधरनी कमल नाजी ने प्रस्तावित किया था और उसी के आधार पर हम सब विधायकों ने भी किया था हमारे पूरे नित्रत ने एक साथ मिलके किया था और सर्व सम्मती से अशोक सिंग जी को राजसभा भेजा गिया और यही कारण है कि वो एक मात्र कांग्रेस के उम्मिदवार आप सब के बीच मैं तो मैं फिर से ये और वादी राजनीती में सब होता भी है तो कुल मिलाकर जहां पर जनाधार वाले लोगों को अपमानित महसूस कराया जाता है बार बार उनको अपमानित किया जाता है पूर में भी कॉंग्रेस के कही नेता इसी कारण से पालिटी छोड़ कर गए है तो कोई अगर कमलनाज भी जाएंगे तो कोई आश्चरे नहीं होगा सुभा दस बजे ये प्रस्ताव रखे जाएंगे और फिर इसके बाद में इन प्रस्तावों पर समर्थन होगा और फिर दोपहर बारा बजे के बाद प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी का संबोधन आज होने वाला है और बीजेपी से जुड़ी एक और बड़ी खबर सामने आ रही है आज दिल्ली में बीजेपी शासित राज्यों के मुख्यमंतरी परिशद की बैठक भी होगी प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी और बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड़ा इस बैठक में शामिल होगे साथी बैठक में बीजेपी शासित राज्यों के मुख्यमंतरी और उप मुख्यमंतरी भी शामिल होगे जनकारी के मुताबिक बैचक दोपहर साड़े तीन बजे भारत मंडपम में होगी दिली में बीजेपी के राश्ट्री अधिवेशन के पहले दिन प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी का अभिवादन किया गया राम मंदर का जिक्र होने पर बीजेपी पतादिकारियों ने खड़े होकर प्रधान मंत्री का भिवादन किया और फिर इसके बाद बीजेपी के सीनियर नेताओं ने अपने संबोधन में ये कहा कि मंदिर का निर्माण जो वादा बीजेपी ने किया था वो पूरा करके दिखा दिया है कुछ लोगों ने उफास भी किया और कहा रामलला हम मंदिर वहीं बनाएंगे तिथी नहीं बताएंगे या तिथी कब बताएंगे तो हमने कहा कि आपको तिथी भी बताएंगे और आप जरूर आएंगे आप आए नहीं ये आपके कर्ण से लेकिन अब 22 तारीक को आदरणिय प्रधान मंत्री जी ने 11 दिन का कठोर अनुष्ठान करने के बाद रामलला का प्रान प्रदिश्ठा का प्रदिश्ठान किया प्रवोश्री रामलला अपने भव्य और दिप्य मंदिर में पांच सदी के बाद